नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको अपने इस वीडियो में एक और औषधि पौधे से अवगत कराने वाला हूँ। ये जो आप औषधि देख रहे हैं, ये बहुत ही चमत्कारी और बहुत ही लाभकारी है। इस औषधि का नाम है पाठा। ये पाठा की बेल है। ये एक लता होती है, ये जंगलों में पेड़ों के सहारे ऊपर चढ़ जाती है और ये खूब फलती फूलती है। इसकी जो पत्तियाँ होती हैं वो छतरी नुमा होती हैं, इसलिए इसको छतरी बेल भी बोला जाता है। ये पाठा जो बात संबंधी बीमारी है, जो घुटनों के दर्द से पीड़ित लोग हैं, जोड़ों के दर्द से, कमर दर्द से और बदन दर्द से, लकवा के रोगी, पक्षाघात के रोगी, जो ये सभी प्रकार के जो रोगी हैं, वे अगर इस पाठा के तेल का प्रयोग करेंगे तो बहुत जल्दी चंगे हो जाएंगे। और साथ ही साथ जो ये पाठा की बेल है, ये चोट, मोच और सूजन को हरने वाली है। आप इसकी बेल देखिए, ये झुमकों में इसके पुष्प और फल लगते हैं। ये देखिए, ये पूरी की पूरी चढ़ी हुई है इस वृक्ष पर। आपको मैं इस पाठा की बेल की पहचान करा दूं तो सभी प्रकार के बात रोगी और चोट, मोच और सूजन वाले रोगी सरसों का तेल लेकर के और इस बोटी का तेल निकाल लें। आप इस बेल ले लें, इसको इसका स्वरस निकाल लें आधा लीटर और 250 ग्राम के तकरीबन सरसों का तेल लेकर के और उसमें मिक्स कर लें और उबालें। पकते पकते जब तेल मात्र शेष रह जाए तो शीशी में भर लें और फिर अगर मालिश करते हैं तो आपके सभी प्रकार के बात रोग, लकवा रोग और दर्द, चोट, मोच, सूजन दूर हो जाती है। ये हृदय रोग जिनको हो गया है उसमें भी अर्जुन की छाल के साथ इसका सेवन करते हैं तो हृदय रोग में लाभकारी है। ये बीपी में बहुत ज़्यादा लाभकारी है, जिनको बीपी जिनका बढ़ा रहता है वो इसका प्रयोग कर सकते हैं। मधुमेह के रोगी इस औषधि को गुड़मार की औषधि के साथ मिला करके प्रयोग करेंगे तो मधुमेह बहुत जल्दी कंट्रोल हो जाएगा। जो कैंसर के रोगी हैं वे कैंसर के रोगी भी इसका प्रयोग करें। देखिए इसके जो पत्ते हैं छतरी नुमा हैं और जिनको लीवर की समस्या है, तिल्ली बढ़ी हुई है, जिगर बढ़ा हुआ है, दर्द व सूजन रहती है, दाएं हिस्से में जो कड़ापन रहता है तो वहाँ पर भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। ये कैंसर के रोगियों में लाभकारी है, उसमें आप सोरस सेवन करावें।
तो ये पाठा बहुत ही अच्छा है। दशमूल की औषधियों में पाटला और पाठा जैसी औषधियाँ का ये उपघटक है। तो मित्रों, मैंने आपको इस औषधि से अवगत कराया पाठा की बेल से। तो आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार।